ताने परफॉर्मंस को प्राथ्विक का दिये है भर्म की राजनीती को बेश्वाथ्यों ने ठुकराया है और बरोसी की राजनीती पर विजय की महाविक अधर्विक सम्मिधान के 75 वे वर्ष में हम प्रवेश कर रहे हैं इस सदन के लिए भी ये पढ़ाव विशेश है क्योंकि इसे भी 25 सा हुए है और इसलिए एक सुहग सहियोग है मेरे जैसे बहुत लोग है इस देश के सारवजेने जीवन में जिनके परिवार में कोई गाउं का सरपंज भी नहीं रहा है गाउं का प्रदान भी नहीं रहा है राजनीती से कोई सरोकार नहीं रहा है लेकिन आज अनेक महत्वकों पदों पर पहुँच करके देश की सेवा करता है और उसका कारा बाबा साब आमबेड करने जो संभीढ दिया है उतने हमाँ जयसे लोगों आउसर परुप और मेरे जयसे अनेक लोग है जिनको बाबा साब आमबेड कर दोरा दीए गए संभीढ के कारण यहाँ तक आनेक आउसर मिला है और जन्ता जनार्दन ने उत पर महर लगाई तीसरी बार आने का मुगा मिल गया आदल ये सभापते जी समिधान हमारे लिए ये कोई आर्टिकल्स का कमपाइलेशन मात्र नहीं है हमारे लिए उसका स्पिरीड भी और उसके शब्द भी बहुत मुल्यवान से और हमारा मानना है कि किसी भी सरकार के लिए किसी भी सरकार के नीती निधारण में कार्यकलापों में हमारा संविधान लाइट हाउस का काम करता है दिशा दर्शक का काम करता है हमारा मावदर संविधा आदे लिए सभापती जी मुझे आद है मैंने जब लोकसभा में हमारी सरकार के तरफ से कहा गया कि हम 26 नमंबर को संविधान दिवस के रुपर बनाएगी तो मैं हराम हूँ जो आज संविधान की प्रत लेकर के कूदते रहते हैं दुनिह में लहराते रहते हैं उन लोगों ने गिरोध किया था 26 जनवरी तो है कि संविधान के चौन आए और आज संविधान दिवस के माद्दम से जेश के स्कूल कॉलेटिव में संविधान की भामना को संविधान की रचना में क्या भूनिका रही है देश के जन्मान में महपुरूस होने संविधान के निर्मान में इन कारों से कुछ चीजों को छोड़ने का निर्णे किया किन कारों से कुछ चीजों का स्पिकार करने का निर्णे किया इसके विशय में हमारे स्कूल कॉलेजिज में विस्तार से चर्चा हो निबंदस परदाये हो चर्चा सबाये हो एक व्यापक रूप से संविधान के प्रती आस्ता का भाव जगे और संविधान के प्रती समझ विक्सित हो देश वाचियों के लिए आने वाला पूरा कालखन संविधान हमारे सर्चे बड़ी प्रेणा रहे इसके लिए हम कोशिश करते रहे हैं और अब जब 75 वर्ष में प्रवेश कर रहे हैं तो हमने इसे एक जंग उत्सव के रुप में राष्ट व्यापी उत्सव बनाने करता है और इसे देश के कौने कौने में संविधान के भावना को संविधान के किसे को मकसद है उसके विशे में भी देश को आउगत कराने का प्याँ आदनिया सभावतेजी देश की जंता ने हमें इसरी बार जो आउसर दिया है वो आउसर जिखसिद भारत आत्म निर्भर भारत इस यात्रा को मजबूती देने के लिए इस संकल्प को सित्वी तक ले जाने के लिए हमें देश के कोटी कोटी जनों ने आशिरवाद दिये आदनिया सभावतेजी ये चुना दस वर्ष की सिद्धियों पर तो मौर है ही लेकिन ये चुना भविष के संकल्पों के लिए भी देश की जनता ने हमें चुना क्योंकि देश की जनता का एक मात्र भरोसा हम पर होने के कारण आने वाले सब्सक्रों के लिए हमें आउसर लिया आदनिया सभावतेजी देश भनी नहाती जानता है देश ने इछले दस वर्षों में हमारे देश की अर्थ गवस्ता को दस नंबर से पांच नंबर पर पहुंचाने में सभावता जाए है और जैसे जैसे नंबर निकरखा की सिज़ी के दर पहुंचा है एक की तरफ पहुंचा है तो चुनोतियां भी बढ़ती है और कोरोना के कखीन कालखन के बावजुद संगर्ष की बैश्विक परिखितियों के बावजुद तनाव के बातावरं के बावजुद में हम अमारे देश की अर्थ बवस्ता को दस नंबर से आज विश्व में पांच नंबर पर पहुताने में चलाएं इस बार देश की जनता ने हमें पांच नंबर से तीन नंबर की इकनोमिक पर पहुताने के लिए चना देश दिया है और मुझे पक्का विश्वास है इस देश की जनता ने हमें जो जनादेश दिया है हम भारत की अर्थ बवस्ता को विश्व के टॉप तीन में पहुँचा के रहे हैं मैं जानता हूँ अगर ने सवा पती जी यहां कुछ ऐसे विद्वान है जो यह मानते हैं इसमें क्या है यह तो होने ही वाला है यह तो अपने आप तीसे नंबर पे पहुंचने वाली है यह तो अपने आप हो ही जाएगा ऐसे विद्वान है अब यह लोग ऐसे हैं जिनोंने परिश्रम में कोई कमी नहीं रहती है आने वाले वर्षों में पिछले दस वर्षों में हमने जो किया है उसको गती भी बढ़ाएंगे उसका अबिस्तान भी बढ़ाएंगे और गहराई भी होगी उर्चाई भी होगी और हम इस संकल्प को पुरा करने हैं आदर्णिय सभापती जी चुनाओ के दर्मियान में देश वाच्छों को कहता था कि जो दस साल हमने काम किया है हमारे जो सपने और संकल्प है उसके हिसाब से तो ये एपेटाइजर है में कोर्ट तो अभी शुरू हुआ आदर्णिय सभापती जी आने वाले पांच साल मूल सुविगाओं के सेचुरेशन के और हम एक सामान्य नागरी की जो रोजबरा की जिन्दगी की आवशक्ताएं होती है एक गरिमा पूर्ण जीवन जीने के लिए जिन व्यवस्ताओं के जिन सुविधाओं के जिस प्रकार के गवनन्स की आवशक्ताएं होती हैं हम इन मुल्भूत सुविधाओं के सेचुरेशन का यूप के रुप में उसको परिवर्ति करना चाहते हैं आजनिय सभाफती जी आने वाले पाँच बर्स गरीबों के खिलाफ निरनायक लड़ाई के हैं आने वाले पाँच बर्स गरीबी के खिलाफ गरीबों की लड़ाई और मैं मानता हूँ गरीब जब गरीबी के खिलाफ लड़ाई के लिए एक सामर्थ के साथ खड़ा हो जाता है तो गरीबों की गरीबी के खिलाफ के लड़ाई सभलता को प्राप्टा करती है और इसलिए आने वाले पाँच साथ गरीबी के खिलाफ लड़ाई के मेरनायक बर्शा है और ये देश गरीबी के खिलाफ लड़ाई में वीज़ई होकर के रहेगा ये पिछले दस साथ अनुभाव के आधार पर मैं बहुत इस बात से कह सकता है आधनिया सभापती की जब देश दूनिया की तीसरी बड़ी एकॉनोमी बनेगा तो इसका उलाव इसका प्रभाव जीवन के हर शेत्र पर पर देवाला है विकास के विस्तार के अनेक आउसर उप्लब तो होने वाले हैं और इसलिए जब हम दुनिया की तीसरी नंबर की इकॉनोमी बनेगे तब भारत के हर्सकर पर सकारत में प्रभाव तो होगा लेकिन वैश्विक परिवेश में अभुत्पुर्व प्रभाव प्रभाव प्रदा होने वाले हैं आदेनिया सभावती जी हमाने वाले कालखन में नए स्टार्टप्स का नई कंप्रियों का वैश्विक उभार देख रहे हैं और मैं देख रहा हूं ब्याने वाए कालखन में हमारे टीर टू टीर थी सिटीज भी ग्रोथ एंजिन की भूमिका में बेरिश्पे बहुत ब़ुदा करते हैं आरे निया प्रभावती जी ये सबाब दी टेकनोलोजी डिवन सबाब और इसलिए हम कई नए सक्टर सुमें नए फुद्प्रिंट भी अवर्श्चे उसे देखें देखें आदरने सभापती जी आने वाले पाँच साल में अप्लिक ट्रांस्पोर्ट में बहुत तेजी से बढ़लाव आने वागा और इसको लाव भारत के कोटी कोटी जनों को जन्द से जन्द मिले उस दिशा में हम गंबीता से आगे बढ़ता जाएं हमारे छोटे शहर जाए खेल जगब हो जाए शिच्छा जगब हो जाए इनोवेशन हो जाए पेटन की रिजिस्ट्री हो मैं साथ के जहाओ कि हमारे छोटे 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 शहर खजारों के ताजार में से शहर भारत में एक विकास का नया इत्याद बढ़ने बाते हैं मैंने पहले भी कहा है ये धारत के विकास यात्रा में चार प्रमुकुस्ताम इसका ससर्थिकर इसको अवसर ये बहुत बड़ी चांकत देवेवान है हाद ए सवाब अ किसाम हमारे डेज के किसां हमारे डेज के गरीब हमारे डेज के मुवा हमारे देज की नारी शक्तिश Disco आदे एक ये अ सबूठ इसको हमने हमारे रुकास का लगाए हमारा जो फुस्तस है उसको हमने प्रेखांकित किया है आदेनी सम्हाब करेंगे यहाँ भी कई साथमों ने केती और किसानी को लेकर के हरे लिए अपने विचार रखे हैं और अनेक बाते सकारत मरुप से भी रखी है मैं किसानों को लेकर सब्सक्राइब करता हूँ बीते दस वक्ते हमारी खेती होड़ प्रचार के लाबकारी हो प्रचार को लाबकारी हो उसका हमने अहारा खान केनी प्रचार है अनेरी हो जाओ उसको हमने ताकत देने का प्रयास किया है आए फसल के लिए रण हो जाओ नए भी पिसानों को उखलब दहो बन करें आज की कीमत पुचीत हो और फसल भी मात अलाग तहलेगी सारी मुच्छां पे दूर करें किसानों को सब्सक्राइब करें जाओ जाओ ने एमस्प्रपर खरीच की बांठोग अमने पुराने सारे रखोर को उड़कर करें किसानों को जाओ प्रगार दे दीज से बाजार तक हमने किसानों के लिए हर ग्यवस्ता को बहुत माइक्रो प्लाणिंग के साथ मजबूती देने का भरपूर वर्सक प्रयास किया है और ग्यवस्ता को हमने चाग चौबंद किया आदेलिया सभापती जी पहले हमारे देश में चोटे किसानों को किसान प्रेडिक दान लोन पाना की करीम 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 के मराज़ा बहुत हमुश्किन है अलोपी जिक्टिन की सिंख्या अलोपी जब से अधी आज अमारे लीक्टियों के कारण किसान प्रेडिक दान के मिस्टार के कारण आदेलिया सभापती जी हमने किसानी को एक ब्याकर सुरूट के देखा और ब्याकर सुरूट के हमने किसान प्रेडिक टार्ड मशुक पानी को और मशुआरों को इसान प्रेडिक टार्ड का हमने रात मुहेच आया है Kisahanos का Haiti के काम में असके इस जानकों में मजूदफी Kisahan एकम्ने जानकों अंग्रेश के कार्थान में दस सान में एक बार किसानों की कर्द माधी के बहुत दोड़े के गए और एक होटेशों के बादे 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 गए किसानों को गुम्रा कर रहे था और सब क्लास किये लिए और साथ हजार करोर की कर्द में तुछा इतना होना मचाया इतना हला मचाया था और एक अनुमान था उसके लाभाद थी शरीर देश के तीन करोर किसान था सामाने गरीब छोटे किसान का तो उसमें नामों निशान नहीं था जिसको सबसे जरुवत थी इसकी उनकी योजना में कोई परवान नहीं थी और उन तक कोई लाभ पोंच भी नहीं पाया था लेकिन आदर्णिय सबापती जी जब किसान तल्यां अमारी सरकार के रवे में केंडर में हो जो नीदिया कैसी बनती है तल्यान कैसे होता है लाभ कैसे पहुता है उसका मैं इस सदन को उदहान देना चाहता हूं आदर्णिय सबापती जी हमने प्रदान मंत्री किसान सम्मान योजना चलाई अब प्रियर किसान को हुआ है दोस करोज किसानों को हुआ है अज़री किसान है तीन लाथ करोड रुपिये हम किसानों को देख चुके है आदर्णिय सबापती जी आदर्णिय सबापती जी जेश देख रहा है जूट खलाने वालों की सत्य सुनने की ताकत भी नहीं होगी जिनका सब्के से मुकामला करना इस ते लिए जिनके हौसले नहीं है वो बैठ करके इतनी चर्चा के बार उन्होंने उठाए हुए सवालों के जवाब भी सुनने की हिम्मत नहीं है इन्होंने ये अपर हाउस को अपमानित कर रहे हैं अपर हाउस की महान परंपरा को अपमानित कर रहे हैं आदरियत सभापती जी देश की जनता ने हर प्रकार से उनको इतना पराजीत कर दिया है कि अब उनके पास गली महले में कीखने के सिवाए कुछ बचा नहीं मारे बाजी ओहला और मादान छोड़के भाग जाना यही उनके नसीब में लिखा हुआ मानिय सदेश श्रगन अत्यंत दर्दनाक पीरा दाएक ऐ मरिया दित आचरन से देखकर महूँ साशन तीसे मिरंतर लगातार का आगमी है छेदर्शक के बाद मैंने चर्चा की और मैंने अनुरोद किया कि पर्तिपक्ष के नेता को बिना बे रोग टोग बोलने का सुवसर दिया आज उस सदन छोड़कर नहीं गए हैं मरियादा छोड़कर गए हैं आज उन्होंने मुझे पीट नहीं दिखाई है भारत के सुविधान को पीट दिखाई है आज उन्होंने मेरा अनादर और आपका अनादर ने किया है उस सफ़त का अनादर किया है जो सुविधान के तैठी है भारत के सुविधान की इस से बड़ी अपमानित बात नहीं हो सकता ऐसा कैसे हो सकता है house of elders the upper house हमें देश का मार्ज़र्शन करना है मैं उनके आच्रन की बसना करता हूँ देश के 140 क्रोड लोग इसे हाथ होंगे सदन का मतलब है सत्ता पक्ष की बात सुनो जब आपने अपनी पूरी बात कह दी मान ये सदशे गनाब सब जानते हैं कल देर रात तक चर्चा रखी गई हर सदशे को मौका दिया गया it is an occasion where they have challenged Indian constitution they have outranged the spirit of Indian constitution they have disregarded the oath they have undertaken मैं इस कुर्ची पर बैठकर कि इतना दुखी हूँ कि भारत के सुईधान का इतना बड़ा अपमान इतना बड़ा मजाक भारत का सुईधान हाथ में रखने की किताब नहीं है जीने की किताब है मैं आशा करता हूँ कि वो आख चिंतन करेंगे मंतन करेंगे अपने दिल को टटो लेंगे और करते भी पढ़ाएंगे मानने प्रधान मंत्वी जी आदेने सवाबती जी आपकी वेदना मैं समझ सकता हूँ एक सो चालीस करोर देश वाचियों ने जो मिन्ने दिया है जो जनादेश दिया है इसे ये पचा नहीं पा रहे है और कल उनकी सारी हरकत है फेल हो गई तो आज उनका वो लड़ाई लेडने का भी होसला नहीं था और इसलिए उन मैदान छोड़ करके भाग दे है आदेने सवाबती जी मैं तो करतब्य से बंदा हुआ हूँ और नहीं मैं यहां कोई डिबेट में स्कोर करने के लिए आया मैं तो देश का सेवक हूँ देश वाचों को तरह हिसाब देश की जनता को मेरे पल पल का हिसाब देना मैं उसे अपना करत जो मानता आदेने सभापती जी वैस्वीक परिस्थितियां ऐसी पैदा हुई कि फर्टिलाइजर के लिए बहुत बड़ा संकत परदा हुआ हमने देश के किसान को मुसिबत पर नहीं आ रहे दिया और हमने करीब करीब बारा लाग करोड रुपिया फर्टिलाइजर में सबसीड़ी दिये और जो आरत के अजादी के इत्यास में सर्वाथिक है और उसी का प्रणाव है कि हमारे किसान को फर्टिलाइजर का इतना बड़ा बोच उस तक हमने जाने नहीं दिया सरकार ने अपने कंधे पर उसको उठा लिया आदेजर सभापती जी हमने MSP में भी रिकॉर्ड बहुतरी की है इतना ही नहीं खरीट के भी दिने रिकॉर्ड बनाए पहले MSP की गोशा होती थी लेकिन किसानों से कुछ भी लिया नहीं जाता था बाते बताई जाती थी पहले की तुल्ड़ना में अनेक गुना जादा खरीदी करकर के हमने किसानों को सामर्थवान बनाने का प्यास थी आदेजर सभापती जी दस वर्सों में हमने कॉंगरेस सरकार के तुल्णा में धान और गेहु किसानों तक ध्राई गुना अधिक पैसा पहुंचाया और हम आने वाले पांच साथ सरफ इसी का इंक्रिमेंटर बृद्धी करके रुकना नहीं चाहते हैं हम नहीं ने छेत्रों को उन कठिजाईयों का ध्धन करके उसकी मुक्ती के लिए प्रयास कर रहे हैं और इसलिए आदेजर समापती जी अन्न भंदारन का विश्व का सबसे बड़ा भियान हमने हाथ लिया है और लाखों के ताइदाद में दिक्केंटरित विवस्ता के तहट अन्न भंदारन के रचना करने की दिसा में काम चल पड़ा है फॉल और सबजी एक ऐसा छेत्र है हम चाहते हैं किसान उस तरफ मुड़े और उसके बंदारन के लिए भी एक व्यापग इंफ्रसक्र की दिशा में हम काम कर रहे हैं आगर ये सभापती जी सबका साथ सबका विकास इस मूल मंत्र को लेकर के हमने देश सेवा के हमारी यात्रा को निरंतर विस्तार देने का प्यास किया है देश वाचियों को गरिमा पूर्ण जीवन देना ये हमारी प्रात्पिक ता रही है आज हाजी के बाद अनेक दसों को तक जिनको कभी पूछा नहीं गया आज मेरी सरकार उनको पूछती तो है उनको पूजती भी है हमारे दिव्यां भाई भेनों के साथ हमने मिशन दोर में उनकी कठिनाईयों को समझ करके माइक्रो लेवल पर उसको एड्रेस करने का प्रयास किया है और व principio किरने के प्रयास किया है ताकि वे गरिमा पूर्ण जीवन जी सके और कम से कम किसी का सहारा उनको लेना पड़े इस दिशा में हमने काम किया है हादरी सब्हापती जी हमारे समाज में किसे ने किसी कारणवस एक उपेक्षित वर्गव यह एक प्रकारचे समाज में बार-बार हर्दूत होने वाला वर्गव वो ट्रांसजेंडर वर्ग है हमारी सरकार ने कांट जेंडर साथियों के लिए कानून बनाने का काम किया है और जब पस्चिम की दुनिया के लोग यह सुनते हैं उनको भी गर्व होता जब भारत इसना प्रोग्रेसिव है भारत के तरफ बढ़े गर्व की नजरे से देखा जाता है हमने उनको मुक्ष दहरा में लाने का प्रयास शुरू दिया है आपने देखा होगा पदमा एवोर में भी टांस जनर को अवसर देने में हमारी सरकार आगया है अब इने सवाबत देजिए हमारे गुमंत जन जाती है समुदा है हमारे गुमंत साथी हमारे बंजारा परिवार उनके लिए एक अलग कल्यान बौर बनाया है ताकि उनकी आवश्रक्ताओं को हम एड्रेस कर सके और उनको भी एक स्थाही सुरक्षीत और संभावनाव वाला जीवन प्राप्त हो उस दिशा में हम काम कर रहे हैं हम एक शब्दे लगातार सुनते आये हैं पीवीटी जी पीवीटी जी पीवीटी जी हमारे जनजातिये समुव में यह सबसे पीशे रहा हुआ है और आजहादी के इतने सालों के बाद भी जिन्हों ने उनको नीकर से देखा वोगा पका चलता है कि कैसे हालत में जीते हैं उनकी तरफ किसी नहीं नहीं देखा हमने एक विशेश विवस्ता की है और पी-एम जन्मन योजनाव के अतहत चोपीस हजार करोब यह समुदा बिखरा हुआ है चोटी संग्या में है बोट की उनकी ताकत नहीं है और यहां देश की परंपर ऐसे जिसकी बोट की ताकत है उसी की चिंता करना लेकिन समाज के ऐसे अती पिष़डे लोगों की कुछ चिंता नहीं करता था हमने वो चिंता की है क्योंकि हम बोट की राजरी की करता है अधरी सभापती जी हमारे देश में पारंपारी पारिवारी कौशल लिया भारत की विकास यात्रा का और व्रवस्था का एक अंग रहा है जो हमारा विश्वकर्मा समू है जिनके पास परंप्रागत उससे हुनर है और जो समाई की आवशक्ताओं को पूरी करना है लेकिन उनको कभी अड्रेस ने किये गया हमने करीब करीब तेरा हजार करोड उप्रेगी होजना से विश्वकर्मा समूधाय को आधूरिक्ता की तरफ ले जाना उनके अंदर प्रफेशनलिजम आई फादर्णी सभापती जी गरीबों के नाम पर बैंकों का राष्ट्रे करन को क्या दिया गया था लेकिन मेरे रहडी पट्री वालों को कभी बैंक के दरवाजे तक देखनी की हिम्मत नहीं होती थी हालत थी पहली बार देख मैं पी-म स्वनीदी योजना के तहर रहडी पट्री वालों की चीनता के लिए और आज वो प्याज के कुछक्र से भार आकर के अपने परिशम से और इबान दरी से जो रहडी पट्री वालों को बैंक वालों से लोन मिले हैं यह लगातार बैंक वाले भी खुश है लेने वाले भी खुश है और जो कल फुट पांक पर एड़ी बैठता था आज एक छोटी दुकान दिशा में बनाने की दिशा में आगे बढ़ रहा है जो पहले खुट नदुरी करना था आज एकाद्धों को रोजगार देने की दिशा में काम कर रहा है और यही कारण है कि गरीब हो गलीद हो पीछड भती कि हम विमेन लेड़ डिबलब्बमेंट की बात करते हैं तो उनकी बी उठसा में थोड़ी कमी न जर आती ऐसे समय वहरत ने नारानहिल निश्टा के साथ women late development की और कदम बढ़ाएं और महिला ससंपिकर्ण का लाब आज दिख रहा है हरक्षेत्र में दिख रहा है और भारत की विकास याता में वो contribute कर रहा है कि कल उन्होंने चर्चा में महिलाओं के आरोग्य के विशे पर बल दिया था और उसका महतने क्या है उसकी अवश्रक्ता क्या है उसकी पर बड़े विस्तार्थे उन्होंने कहा था और उन्होंने एक बात है ये भी बड़ी emotional बताई थी कि माँ अगर चलिये गई तो उसका कोई उपाई नहीं होता इन नहीं मिल सकती ये भी बड़ी भावात मक्वात उन्होंने बताया था दिमेंड हेल्थ, सैनिटेशन, वैलनेस पर हमने दस वर्षों में एक priority सेक्टर के आपके काम किया है आदर ने सभापती जी, टॉलेट हो, सैनिटरी पैट्स हो, गैस कनेक्शन हो, प्रेग्रेंसे के दोरान वैक्सिनेशन की व्यवस्ता हो और इसका फाइदा, हमारे देश की माताओ बहनों को मिला है आदर ने सभापती जी, आरोग्य के साथ साथ, महिलाए आत्म निर्भर बने, उस दिशा में भी, हम लगातार काम कर रहे है बीदे वर्षव में हमने जो चार करोर घर बनाए है, उस में से जादातर घर हमने महिलाओं के नाम पर रहे है बैंकों में खाते खुलने से, मुद्रा और सुकन्या, सम्रुद्धी जैसी योजना से, आर्थिक फैसलों बैं है महिलाओं की भूमी का भी बड़ी है, भागीदारी भी बड़ी है, और एक प्रकार से, वो परिवार में भी अब निलने प्रक्रिया का हिस्सा बदने लगी है आदेने सभावती की, विमेंज सेल्फ हेल्फ ग्रूप्स उससे जुड़ी दस करोड बहने, उनका आत्मवाश्वास तो बड़ाई बड़ा है, उनकी आई भी बड़ी है अभी तक, एक करोड बहने, जो इस सेल्फ हेल्फ के उप्रकार करती है छोटा छोटा गाउं में कारोबार करती है, मिल करके करती है किसी गाउंवावों की भी नजर नहीं जाती है उनकी तक, आज मैं बड़े गर्व से कह सकता हूँ यह आकणा, तीन करोर बहनों को लगपती दिजाजवानाने की दिशा में बढा रहे हैं अधरी सभाती जी, सरकार का प्रयास है कि हर नए सेक्टर को हमारी महिलाएं लीड करें, वो अधवाई करें, उदिशा में हम प्रयास कर रहे हैं नई टेक्नलोजी आती है, लेकिन महिलाओं के नसीब बहुत बहुत आखिर में आती है, हमारी कोशिद है कि नई टेक्नलोजी का पहला आउसर हमारी महिलाओं के हाथ लगे, और वे इसको बढ़े हैं और इसी के तहर नमो ड्राउन दीजी, ये अभियान बहुत सफ़ता पुरवगा आगे बढ़ा है, और आज गाउं में किसानों को बदद करने का टेक्नलोजी के मादम से काम, गाउं की हमारी महिलाओं करी हैं और महिल जब उनसे बात करा तो मुझे कह रही हैं, और इस करीमा पूल गाउं उनके जीवन में आगे बढ़ने के लिए बहुत बड़ी ताकत बन जाता है, एक बहुत बड़ा ड्राइविंग फोर्स बन जाता है आदर्निय, सभापती जी, देश का दुर्भाग है, कैसे संब्रदन सिल मामलों में भी, राजनीती जब होती है कब देश वाच्यों को विशेस का महलाओं को अकल प्पिड़ा होती है ये जो महलाओं के साथ होते है अत्याचार में, बिपशला जो सिलेक्टिव रवया है ये सिलेक्टिव रवया, भावती चिनका जनत है आदर्निय, सभापती जी, मैं आपके माधम से देश को बताना चाहता हूँ मैं किसी राज़े के फिर आप नहीं बोल रहा हूँ नहीं मैं को राज़नीतिक स्कोर करने के लिए बोल रहा हूँ लेकिन कुछ समय पहले मैंने बंगाल से आई कुछ तश्वीरों को सोशल मीडिया पे विडियो देखा एक महिला को महां सरे आम सरक पर पीटा जा रहा हूँ वो बहन चीख रही है लेकि महां खड़े हुए कोई उसकी मदद के लिए नहीं आ रहा है विडियो बनाने में लगे हुए और जो कटना संदेश खली में हुई जिसके तश्वीरे रौँ पे खड़े करने वाली है लेकिन बड़े बड़े दिग्ज मैं सुन रहा हूँ कल से इसके लिए पीड़ा उनके शब्दों में भी नहीं जलक रही है इससे बड़ा सर्विंद्गी का दुखत चित्र क्या हो सकता है और जो अपने आपको बहुत बड़े प्रगति सिल नारी नेता मानते हैं वो भी मुँपे ताने लगा करके बैठ गये हैं क्योंकि सम्मन उनके राजलीतिक जीवन से जुड़े किसी दल से हैं या उस राज जैसे हैं और इसलिए आप महिलाओं पर हो रही ही पीड़ा को चुट चाप हो जाए अधरिये सभापती जी मैं समझता हूँ कि जिस पकार से दिग्ज़ लोग भी ऐसी बातों को नजर अंदाज करते हैं तब देश के तो पीड़ा होती है हैं बारी माता और बहनों को जादा पीड़ा होती है अधरिये सभापती जी राजनीती इतनी सिलेट्टी हो और जहां पे राजनीती को अनुकुल नहीं होता है तो उनको साप सूंग जाता है ये बहुत चिंता का विशा है अधरिये शभापती जी भारत की जनता ने तीसरी बहाँ पुन्य बहुमत की स्थीर सरकार चुनकर देश में तो स्थीरता और निरंतरता को तो आदेश दिया ही है लेकिन इस चुनाओं के नतीजों ने विश्व को आस्वस्त किया है आदने सभावती की और इस नतीजों के कारांग भारत विश्व भर के निवशों के लिए एक बहुत बड़ा आकर्षन का केंदर बन करके उबर रहा है इप्स और बट्स का समय पुरा हो चुका है और भारत में विदेश का निवेश भारत के नवजवानों के लिए रोजगार के नए अवसाल लेक्याता है भारत के युवाओं के टैलेंट को विश्व के मंच पर ले जाने का एक अवसाल बन जाता है अधरिया सरहापती जी Honorable Prime Minister Honorable Members The reply to the discussion on the motion of thanks on the President's address is underway If the House agrees the lunch hour will be dispensed with to conclude the discussion Do I have the leave of the House to dispense with the lunch hour today? Honorable Prime Minister आपने मुझे भी एक मुका दिया है जो मेरे से पहले एक चेर्मन को ही मिला है to listen to the Prime Minister in his third term replying to the President's address जो पराजये का ठीकरा जिन पर फूटना चाहिए था उनको उन्होंने बचा लिया और खुद दिवार बरके खड़े हो गए और कॉंग्रेस का रविया इसा रहा है कि जब जब ऐसी परिस्तिती आती है तो दलीत को पिछडे को ही ये मार जेलनी परती है और वो परिवार बच निकल जाता है इसमें भी यही नज़रा रहा है इन दोनों आपने देखाओं का लोग सभा में स्पीकर के चुनाओ का मसला हुआ उसमें भी पराज़तों पाई थे लेकिन आगे किसको किया है एक दलीत को बड़ीत चला दे लिए खेल खेला हुनों उनको मालुम था कि वो पराज़त होने वाले है लेकिन उनी को आगे किया रास्पती उपराज़ती पत के चुनाओ थे तो 2022 में उन्होंने उपराज़ती पत के लिए स्विशिद कुमार सुन्देजु को आगे किया उनको मरवा दिया दलीत मरे उनका कोछ जाता नहीं है 2017 में आर पाई थी तो उन्होंने मिरा कुमार को लगा दिया पराज़े हुआ उनको पराज़े जहलना पड़ा कॉंग्रेस की SC, ST, OVC ये विरोधी मानसिक्ता है जिसके कारण ये पुर्वराश्पती सिर्यामनाद कोवी जी का अपमान करते रहे इसी मानसिक्ते के खारण देश की पहली आदिवासी महला राश्पती को भी उन्होंने अपमानित करना विरोध करने में कोई कमी नहीं दिए और ऐसे सब्दों का प्रोग जाए जो कोई नहीं कर सकता है आदर ये सलाबती जी ये संसत ये उच्चे सदन सार्थक वाद विवाद सब्वाद और इस मनो मंधन में से अमरत ने काड़ करके देश वाच्चों देने के लिए है ये देश का सबसे बड़ा मंच माना जाएगा लेकिन जब मैंने कई वरिष्ट निताओं की बाते सुनी इसले दो दिन में सिर्फ मुझे नहीं पुरे देश को निराशा हुई है यहां कहा गया कि ये देश के इत्यास का पहला चुनाओ था जिसका मुद्दा सम्मिधान की रक्षा था मैं जरा उन्हें याद कराना चाहता हूँ क्या अब भी एक फिक नेरेटिव चलाते रहोगे क्या क्या आप भूले 1977 का चुनाओ अख़वार बन थे रेडियो बन थे बोलना भी बन था और एक ही मुद्दे पर देश वासे ने वोट किया था लोग कंतर की पुनस थापना के लिए वोट किया था संप्रिधान की रक्षा के लिए पूरे विश्व में इससे बिड़ा कुझी चुनाओ ने हुआ है और भारत के लोगों की रगों में लोग कंतर किस पकार से जीवित है वो 1977 के चुनाओ ने दिखा दिया था लेकिन आप घुम्रा करें देश को मैं मानता हूँ कि संप्रिधान की रक्षा का वो सबसे बड़ा चुनाओ था और उस समय सब्ताथ पर बैटे हुए लोगों उखाव करके फैक दिया था और इस बार अगर संप्रिधान की रक्षा का चुनाओ था तो देश वात्यों ने संप्रिधान की रक्षा के लिए हमें योग गिताया संब्धान की रक्षा के लिए देश वाज्चों को हम पर भरोसा है तहां अगर संब्धान की रक्षा को कोई कर सकता है तो यही लोग कर सकते हैं और देश वाज्चों ने हमें जनादेश दिया है आते हैं सभावती जी जब ख़ल गें यह सी बाते बोलते हैं तो ज़र पीड़ा दाइग लगता है क्योंकि इमर्दिंसे के दोराओं संभिधान पर जो जुल्म होगा जो बुल्डे जिर चलाया गया संभिधान के उप़र लोग तंत्र की दज्जें उड़ा दी गई तब उसी दल के महत्वपुन नेता के रुप्रवूर के साक्षी है फिर भी सदन को गुम रहा कर रहा है भादने सभापती जी आपातकार को मैंने बहुत देवकर से देखा है करोड़ों लोगों को कल्पुना भार की यातनाय दी गई है उनका जीना मुश्किल कर दिया गया था और जो संसर्थ के अंदर होता था वो तो रेकॉर्ड पर है भारत के संभिधान की बाते करने वालों को मैं पूछता हूँ जब आपने लोगसभा को साथ साल चलाया था लोगसभा का कारकाल पौँच साल है वो कौन सा संभिधान था जिसको लेकर कर आपने साथ साल तक सब्ता की मौजली और लोगों उपर जुल्म करते रहे और आप संभिधान हमें चिकाते हो आदेलिय सभापती जी दख जनों आर्टिकल्स पर एने संभिधान की आत्मा को छिन बिछिन करने का पाप इन्ही लोग ने उस कालखन में किया था अड़तिस्वा उनन्तालिस्वा और बायालिस्वा संभिधान संभिधान और उस संभिधान मो एने मीनी कॉंस्टिटुशन की रुपे कहा जाता था यह सब क्या था आपके मुह में संभिधान की रक्षा सब्द शोभा नहीं देता है यह पाप करकर क्या बैटे हुए लोग हो इमर्देंसी में इछली सरकार में दस साथ यह केमिनेट पे शेकर गेजी क्या हुआ था प्रदान मंत्री संभिधानिक पद है प्रदान मंत्री के पद के उपर एनेसी बैट जाना यह कौन से संभिधान में से लाए थे ब्रवस्टा इस संभिधान में से ब्रवस्टा आप लोग बड़े आपने देश के प्रदान मंत्री पद की घरिबां को चकना चूर कर दिया था और रिमोट पाइलोट बन करके आप उसके बाथे पर बैट गए थे कौन सा संभिधान आपको अनुमत्य देता है आधरियस सभापती जी जराई बताए हमको वो कौन सा संिधान जाय जो एक साउशत को केमिनेट के निर्णय को सारवजेरी ग्रूप से ठार देने का हक देदेता है वो कौन सा समभिधान था इस हैश्यत से फणा गया था आधरिये सरहवती जी हमारे देश में लिखी तुरुप में प्रोटोकॉल की व्यवस्ता है राश्पति उप्राश्पति प्रदान मत्री स्पीकर सब कैसे कहा होते हैं कोई मुझे बताएं कि समिधान की बर्यादाओं को तार-तार करके प्रोटोकॉल में एक परिवार को प्राथ्पति का कैसे दी जाती थी कौन सा समिधान था समिधान इक पदों को बैठे हुए लोगों बाद में एक परिवार के लोग पहले कौन सा सम्विधान की परियादा रखी जाते है और आज सम्विधान की बाते करते हैं सम्विधान लहराते हैं जैसम्विधान कहते हैं अरे आप दो तो इंडिया इजी इंडिरा इंडिरा इजी इंडिया के दाने लगा करके जीए हो आपको सम्विधान की कोई आधर भाव कभी व्यक्त कर नहीं पाए हो आधर्णिय सभापती जी मैं बहुत दंबिर्टा से कह रहा हूं इस देश में कॉंग्रेस सम्विधान की सबसे बड़ी विरोती है उसके जहन आधर्णिय सभापती जी इस फूरी चर्चा के दर पर आए है उनको दोसो पांसो सांगी बाते करने का तो हक है लेकि इमर्जेंची की बात देखे लेते को अरे बुदो वो पुराना हो गया क्यों आपको पुराने हो जाते हैं तो खतमे जाते हैं क्या है है ज़िए सभापती जी इस हाउस पर कोशिश की गई समिधान की बात करना लेकिन इमर्जेंची को कभी भी आने नहीं देना ये चर्चा करने का उनोग है लेकिन ये देश इनके साथ जो लोग बैटे हैं उसमें भी बहुत लोग है जो इमर्जेंची के भुगत भोगी रहे है कि उनकी कुछ मजबूरिया होगी कि आज उनके साथ उनोंने बैटना पसंद किया है मतलब अवसरवादिता का ये दूसरा नाम है समिधान के पतिस्वरपन का भाव होता तो ऐसा नहीं करते है अजेड़े सभापते जी हापात का सिर्वेग राजनेतिक संकट नहीं था लोग तंत्र समिधान के साथ साथ ये भहत बड़ा मानिविय संकट भी था अनेक लोगों को टॉर्चर किया रहा था अनेक लोग जेल में मुर्ति को शमन होए थे जैर्पकाद नाराणजी की सिर्थी खराब हुई कि भार आकर के वो कभी ठीक नहीं हो पाए ये हाल उन्होंने कर दिया था और प्रताटड़ा से राजनेतियों के नहीं है आम आदमी को भी नहीं छोड़ा गए था सामान ने मादमी को भी नहीं और इनको सभापत जी वो दिन ऐसे थे कि जो कुछ लोग घर से निकले कभी घर लोट करके भापिस नहीं आये और पता तक नहीं चला उनका शरीर कहा गया यहां कपके घटनाएं गटी थे अधरीने सभापत जी ये बहुत से पार्टियां कि उनके साथ बैटी है वो अलपसंखकों के आवाज होने के ज़र दावा करते हैं बड़े ज़्यादा चिला करके बोलते हैं क्या कोई मुझफर नगर और तुकमान गेट वहाँ अलपसंखकों के साथ बर्दिन से में क्या हुआ था ज़र याद करने की हिम्मद करते हैं क्या बोलने की हिम्मद करते हैं क्या अगरी सभाई पते जी और ये कंगरेस को clean cheat दे रहे है कैसे देश उनको बाट पनेगा ये सर्माग है कैसी तानास हाई को भी आज सही कहने वाले लोग हात में समिधान की प्रतले करके अपने काले कारणामों को छुपाने की कोशिश कर रहे है आदिनी सवावती जी उस समय कई अलग छोटे छोटे राजनी ते दल थे ये मर्जिंची के खिलाब लड़ाई के मैदान में उत्रे तो दिरे दिरे उने अपनी जमीन बनाई थी आज वो कॉंग्रेस का स्योग कर रहे है और मैंने कल लोगसभा में कहा था अब कॉंग्रेस का परजीवी यूग शुरू हुआ है ये परजीवी कॉंग्रेस है जहां वो खुद अकेले लड़े बाहों का स्ट्राइट रेट शरम जरग है और जहां किसी के सहारे किसी के चंदे पर बैठने का मोगा मिला वही पर से बच कर के आए है देश की जनता ने आज में कुछ फिकार नहीं किया है वो किसी की आड में आये है ये कॉंग्रेस परजीवी है किसी और के कारण सहियों की दरों के बोट खा करके वो जड़ा फली फुली ऐसा दिखता है और कॉंग्रेस का परजीवी होने का कारण उनकी अपने कारणामस है वो देश की जनता का विश्वात नहीं लिपता है वो जोर तोर करके बचले का रास्ता खोज रहे है जनता जनादन का विश्वात जीतने के लिए इनके पास कुछ नहीं है इसके फेक नेरेटिव के द्वारा ठेक वीडियो के द्वारा देश को भमित करके गुम्रा करके अपने कारणामस करने के आदत है अधर्ने सभाब देजी इस सदन में यह उच्चो सदन है यहाँ विकास की वीजन पर चर्चा होना स्वाभाविक अपिक्षित है लेकिन प्रष्टाचार के गंबीर आरोपर से गिरी लोग यह कॉंग्रेस वाले प्रष्टाचारी बचाओ आंदेलन चलाने लग देए बेश शर्मी के साथ जुनको सजाएं मिली है प्रष्टाचार में इनके साथ तश्वीरे निकाले में को मज़ा आ रहा है और जब प्रष्टाचारी जेल जा रहा है तो हंगामा कर रहा है कि आप लोगों को जेल के पहुंच बेज रहे हो अदर्णे सभापती जी यहाँ चर्चा के दोरां केंद्र की जाच एजंचियों पर आरोप लगाए गए है जाच एजंचियों का इस सरकार दुरूप्यों कर रही है ऐसा कहा गया है अदर्णे सभापती जी अब आप मुझे बताइए बस्टाचार करे आप सराब गोटाला करे आप बच्चों के क्लास के बनाने में गोटाला करे आप पानी तक में गोटाला करे आप आपकी शिकायत करे कॉंग्रेस आपको कौर्ट में गसीड करके ले जाए कॉंग्रेस अब अब कारवाई हो तो गाली देवोधी कौर्ट और आपस में जरसाथी बन गई हैं लोग और हिम्मत है तो सदन में खड़ रहो करके जवाब मागो कॉंग्रेस पार्टी से मैं आप औरों से कहता हूँ कॉंग्रेस भी बताएं कि आपने प्रेस कॉंफरंस करके आपके गोटालों के इतने साले सबूत देश के सामने रखे थे कॉंग्रेस ने प्रेस कॉंफरंस की थे इनी लोगों के खिलाप की थे आप ये पताएं कि ये जो उन्होंने सबूत प्रेस कॉंफरंस करके सारी फाइले बताई थी क्या वो सबूत सचे थे या जूटे थे दोनों एक दूजरे को खोलतर गरख देंगे अधरली सबापती जी मुझे विश्वास है ऐसी चीजों के जवाब देने कि उनके नरहिंबत तही है अधरली सबापती जी ये ऐसे लोग है जिनका डबल स्टांडर्ड है दोगरा रविया है और मैं देश को बार बार ये बात याद दिलाना चाहता हूँ ये कैसा दोगला पंचल रहा है ये लोग दिल्ली में एक मंच पर बैठ करके जांच एजंशियों पर आवप लगाते हैं बसाचारियों को बचाने के रिए रेलिया करते हैं और केरला में उनके सहजादी उनी के केरल के एक मुख्यमंत्र जो उनके गड़बंदर के साथ ही है उनको जैल बेज ले की अपील करते है और भारत अरकार को कहते हैं कि इस मुख्यमंत्र को जैल बेज दो दिल्ली में EDCBI की कारवाई उस पर हाय तोबा करते हैं और वही दो उसी एजिंसी से केरल के मुख्यमंत्र को जैल बेजने की बात करते हैं साहजाज तब लोगों के मिन में सवाल होता है कि इसमें भी दोगला कुन हदरिये सवापती जी 36 गड़ में कॉंगरेस सरकार के मुख्यमंत्री के साथ सराब गोटाला जुड़ा यही आप पार्टी बाले चीख-चीख करके कहते थे EDCBI को लगा दो और इसमें मुख्यमंत्री को जैल में डाल दो खुले आम कहते थे और यही यह काम कर इसके लिए बुजारिश करते थे उनको तब EDCBI बहुत प्यारा लगता है अगरेस सभाबती जी यह आज जो लोग जाँच एजन्सियों को बदराम कर रहे हैं हला मता रहे हैं मैं जरा उनकी याददास पर जोड़ डालना चाहिए मैं ऐसे उनका आगरे करता हूं जाँच एजन्सियों का पहले दूरूपियों कैसे होता था कैसे होता था कौन करता था मैं जरा बताला चाहता हूं बद कुछ बयान आपके सामने रखता हूं यह पहला बयान है 2013 का बयान क्या है कॉंग्रेस से लड़ना आसान नहीं है जेल में डाल देगी CBI पीछे लगा देगी कॉंग्रेस CBI वह इंकम ट्रेस का भय दिखा करके समर्थन लेती है यह स्टेटमेंट किसका है यह बयान है स्वरगिय मुलाएम सिंग जी का कॉंग्रेस एजन्चियों का कैसा गुरुक्यों करता है यह मुलाएम सिंग जी ने कहा था और यहां इस सदन के मानिय सदस्द्स तो राम गुपाल जी को मैं जर पूछना चाहता हूं, कि राम गुपाल जी क्या नेता जी कभी जूट बोलते थे क्या, नेता जी तो सच बोलते थे, आदेनी सभबते जी, राम गुपाल जी को यह भी गा, जर भतीजे को भी बताएं, क्योंकि उनको भी आत दिलाएं कि राज वाले कौन थे जरह याद दिला दे उनको पता चलेगा अधर ये सभापती जी मैं एक और बयान पढ़ना था ये भी साल 2013 का है और कौन कहते हैं उनके कॉमरेड श्रिमान प्रकास कराज जिने ये कहा हुआ है 2013 में कहा है एक और महत्वपून स्टेटमेंट में पढ़ता हूँ और मैं याद दिला आजातों स्टेटमेंट क्या है कि CBI पिंजने में बंद तोता है जो मालिक की आवाज में बोलता है ये किसी राजलितिक व्यक्ति का बयान नहीं है ये हमारे देश की सुप्रिम कौर्ट ने UPS सरकार के समय कहा हुआ बयान है एजन्सियों का दुरूप्यों कौन करता था इसके जीते जाकते सबूत आज मोजूद है आदेने सभावती जी ब्रस्टाचार के विरुद लड़ाई ये मेरे लिए चुनाव हारजित का तराजू नहीं है मैं चुनाव हारजित के लिए ब्रस्टाचार के लिए लड़ाई नहीं लट रहा हूँ ये मेरा मिशन है ये मेरा कन्विक्षन है और मैं मांता हूँ कि ब्रस्टाचार एक ऐसी दिमत है जिसने देश को खोखला कर दिया है इस देश को ब्रस्टाचार से मुक्ति दिलाने के लिए बस्ताचार के पत्ती सर्वामान ने मानवी के मन में नफ़त पैदा करने के लिए मैं जी जान से जुटा हुआ हूँ और मैं इस पवित्र कारे मानता हूँ 2014 में जब मुवारी सरकार बनी तो हमने दो बड़ी बाते कही थे एक हमने कहा था मेरी सरकार गरीबों को समर्पीत है और दूसरा बस्ताचार पर काले धन पर कड़ा पहार मेरी सरकार करेगी यह मैंने 2014 में सारवजनी ग्रूप से कार जा इसी धे को लेकर के एक तरब गरीबों के कल्यान के लिए विश्व की सबसे बड़ी कल्यान योजना हम चला रहे है गरीब कल्यान योजना चला रहे है दूसरी तरब बस्ताचार के विरूथ नए कानून नई व्यवस्ताएं नए तंत्र हम विक्सित कर रहे हैं हमने बस्ताचार निवान अधियम 1988 उसमें समसोधन किया हमने काने धन के खिलाब एक नया कानून बनाया बेनामी संपत्य को लेकर हम नया कानून लेकर क्या रहे हैं इन कानूनों से ब्रस्ट अधिकारियों पर भी कारवाई हो गई हैं लेकिन लीकेज हटाने के लिए हमने सकारत मत गुष्ट से गवर्रमेंट में बड़ाव लाया हमने डाइवेल बेनिफिट ट्रांसफर पर बल दिया हमने डिजिटल टेकनॉलोजी का भरपूर उप्योग किया है और तभी आज हर लाभारती तक उसके हक का फाइदा तुरंट सीधा पहुँच रहा है एक नए पैसे का लिकेज नहीं होता है यह हमारी प्रप्ताचार के खिलाब कराई का पहलू की और जब सामाने नागरीक को यह ववस्ताइ मिलती है तब उसका लोकतंतर भी भरोता बढ़ता है उसको सरकार में अपना पन महसूस होता है और जब अपना पन महसूस होता ने तब तीसरी बार बैटने का मोका मिलता है आदेडे सभापती जी मैं नी संकोज गुरुप से कहना चाहता हूँ लाग लगबेट नहीं रखता हूँ और मैं देश वाज़ियों को भी कहना चाहता हूँ कि मैंने एजन्सियों को ब्रस्टाचार और ब्रस्टाचारियों पर कड़ो से कठोर कारेवाई करने लिए खूली छूप दे के रखी है सरकार कहीं पर भी टांग नहीं यडाएगी है वो इमानदारी से काम करें इमानदारी के लिए काम करें ये मेरी सूचना है और आदनिय सवापती जी मैं फिर देश्वाचों को कहना चाहता हूँ कोई भी ब्रस्टाचारी कानून से बच करके नहीं निकलेगा ये मोदी की गार्णती है आदनिय सवापती जी राश्पती जी ने अपने समोधन में पेपर लीक को एक बड़ी समस्या बताया है मेरी अपेख्षाथी इस पर अपनी बात रखते है लेकिन दुर्भाग्य से इतना संबेदन सिल महत्पपूर मुद्दा भी मेरे देश के नव जमानों के भविश्य के साथ जुड़ा मुद्दावी इन्होंने राज नीती के भेंट चड़ा दिया इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या हो सकता है मैं देश के नव जमानों को आस्वस्त करता हूँ कि आपको दोखा देने वालों को ये सरकार छोड़ने वाली नहीं है मेरे देश के नव जमानों के भविश्य के अधाद खिलवार करने वालों को सक्त से सक्त सजा मिले इसके लिए एक के बाद एक एक्शन लिये जा रहे है साउसद में इन गड़बडियों के खलाब सक्त कानून भी हमने बनाया है हम पूरी सिस्टिम को मजबुती दे रहे है कि भविश्य में मेरे देश के नव जमानों को आशन का भरिस्थिति में भी रहना न पड़े पूरे विश्वास के साथ अपने सामर्थों को प्रदर्शित करे और अपने हग का प्राप्त करे इस बात को लेकर के हम काम कर रहे है आदरने सभापती जी यहां कुछ आरोप लगाने की फैशन है लेकिन कुछ आरोप ऐसे है उसके जवाब गटनाए खुद दे देती है और प्रत्यक्ष को प्रमान की कोई जरूरत नहीं होती है जमू कश्मीर में हाल में हुए लोगस्वाब चुनाओ में मतदान के जहां करे हैं वो पिछले चार दसक के रकॉर्ड को तोड़ लिए और इसको सिरफ कोई घर से गया बटन दबा के आया इतना नहीं है भारत के सम्मिधान को स्विक्रुती देते हैं भारत के लोगस्वाब को स्विक्रुती देते हैं भारत के इलेक्शन कमिक्शन को स्विक्रुती देते हैं ये पहुत बई सकते हैं आदारी समापति देश वासी जिस पल की प्रतिक्षा करते थे वो आज इतनी सहर सरवता के सामने दिख रही है आदारी समापति बिते अनेक दिशकों में बंद हर्ताल आतंकी धमकिया इधर उधर बंधमागे की कोशिश है एक प्रकार थे लोग तमत्रपर गहर बनी हुई थे आज इत बार लोगों ने समिधान पर अतुट विश्वास रखते हुए अपने भाग्य का फैसला दिया है बैस जम्मु कश्मीर के मद्दाताओं को विशेश सुर्चे बथाई देता हूँ आदर ये सभापती की जम्मु कश्मीर में आतंक माद से हमारी लडाई एक प्रकार से अंतिम दौर पह है अंतिम चरण में है आतंक के बचे हुए डेट वर्क को भी हम सक्ती से नेश्ट नाबूत करने के लिए पुरी व्यूरचा के साथ आगे बढ़ रहे हैं बीते दस वर्सों में पहले की तुन्ना में आतंक की घटनाओं में बहुत गिरावट आई है अब पत्थर बाजी की खबरे भी शायद ही किसी कौने में कादबार आ जाए तो आ जाए अब जम्मु कश्मीर में आतंक और अलगाव खत्म हो रहा है और इस लगाई में जम्मु कश्मीर के नागरी हमारी मदद कर रहे हैं नेत्रुत पर कर रहे हैं यह सबसे जड़ा विश्वास पादा करने वाज़ा है आज बहाँ टुरियम नए रेकॉर्ड बना रहा है निवेश बढ़ रहा है आज जो नौर्थ इस को लेकर सवार उठाते हैं उन्होंने नौर्थ इस को अपने हाल पर छोड़ के रखा था क्योंकि उनकी जो चुनावी हिसाथ किताब होता है नौर्थ इस से इतनी ही लोगसभागी सीटे हैं क्या उससे राजनीती में फर्क परता है कभी कोई परवाई नहीं उसे उनके नसीप पर छोड़ दिया था हमने हम नौर्थ इस को अदेश की विकास का एक ससक्त इंजिन बनाने की और हम साकत से लगे था नौर्थ इस पुर्वी इसा के साथ ट्रेड टूरिजम और कल्ट्रल कनेक्टिविटी उसका गेट में बन रहा है और ये जो कहते हैं न हम 21 सदी भारत की सदी उसमें ये इनिशियटी बहुत बड़ा रोल प्ले करने वादा है यह हमें स्विकार करना है आदेनिया सभापती जी हमने नौर्थ इसमें गत पांच बरस में जो काम किया है और अगर पुराने कॉंग्रेस की हिसाब से जाथ उसको अगर तुलना कर दी जाए हमने जितना काम पांच साल में किया है इतना अगर उनको करना होता न तो कम से कम 20 साल लग जाते एक फीडियो और चली जाती है हमने इतना तेजी से काम किया है आज नौर्थ इसकी कनेक्टिविटी उसकी विकास का मुद्भूत आधार है उसको हमने प्राप्पिक तर आज आज आगे हम निकल चुके हैं और हमने उसको करके दिखाए हैं आज ने सम्हाप्रति विए नौर्थ इसमें साही शांती के लिए दस वर्षों में अनेक प्रयास किये गए हैं और निरंतर प्रयास किये गए हैं मिना रुके मिना ठके हर एक को विश्वास में लेते हुए में प्रयास किये गए हैं और उसकी चर्चा कम हुई है देश में लेकिन परणाम भौती आशा प्रदा करने वाले निकले है राज्यों के बीच सिमा वबाद संगर्षों को जन्मत देता रहा है और आजाजी से अप्टा के निरंचर चलता रहा है हमने राज्यों को साथ बिठा करके सहमति के साथ जितने सिमा विवाद खत्म कर सकते हैं एक के बाद एक एक एकॉर्ड करते करते जा रहा है रेकोर्डेड है सहमति की रेकोर्ड है और उसके लिए जो सिमाओं में किसको उदर जाना है किसको यहां आना है कही देखा यहां बानाने कही देखा बान वो सारे काम कर चुके हैं अर्द रागनिय सभावती यह नौर्ट इसकी फद्वड़ी सेवा है हिंसा से जुड़े संक्टन जो हत्यारवन गिरो थे जो वहाँ लड़ाई लड़ते रहते थे अनगराउंड रेके लड़ाई लड़ते थे हर ववस्ता को चरौती देते थे हर काउंटर ग्रूप को चरौती देते थे खुन खराबा होता रहता था आज उनको साथ लेकर के स्थाई समझोते हो रहे हैं सस्तर सरेंडर हो रहे हैं जो गंबीर गुराना के अंदर हैं वो जेल जाने के लिए त्यार हो रहे हैं अदालत को फेस करने के लिए त्यार हो रहे हैं या एक तंतर के प्रती भरोसा बढ़ना सम्मिधान के प्रती भरोसा बढ़ना भारत के लोग तंतर के प्रती भरोसा बढ़ना भारत के गवर्मेंट की रचना पर भरोचा करना ये इसमें से अनुभो होता है और आज हो रहा है आदने सबाबती की मणिपूर के सबंद में मैंने पीछले सत्र में विस्तार से बात कही थी लेकिर आज मैं फिर से एक बाद दोहराना चाहता हूँ मणिपूर की स्थिती सामान्य करने के लिए सरकार निरंतर प्रयासरफ है वहाँ जो कुछ भी घटना है घटी ग्यारा हजार से ज़्यादा F.I.R. की गई है मणिपूर छोता सा राज है 11,000 F.I.R. की गई है 500 से जादा लोग एरेस्ट हुए है हादर ये सभापते जी इस बात को भी हमें स्विकार करना होगा कि मणिपूर में लगाता हिंसा की घटना एक कम होती जा रही है इसका बड़लब सांती का आशा रखना सांती पर फरोसा करना संभव हो रहा है आज मणिपूर के अधिकाउस हिस्तों में आम दिनों की तरह स्कूल चलता है कॉलेज चल रहे हैं जबतर और दूसरे संस्तान खूले रहे है अधिने सभापती जी मणिपूर में भी जैसे देश के अन्य भागों में परिच्छाएं हुई वहाँ भी परिच्छाएं हुई है और बच्चों का अपनी विकास यातरा जारी रखी है अधिने सभापती केंद्रों और राजसर का सभी से बाच्चीत करके शांती के लिए स्वहार्द रास्ता खोलने के लिए लगातार प्रयास कर रही है छोटे छोटे इकाईयों से को जोड़ करके इन ताने बाने को गुंत रहा एक बहुत बड़ा काम है और शांती पूल तरीके थे हो रहा है बीते समय में पहले की सरकारों में ऐसा नहीं हुआ है ग्रह मंत्री स्वैम कई दिनों तक महां रहे हैं ग्रह राज मंत्री हप्तों तक महां रहे हैं और बार बार महां जाकर के समयंदी लोकों को जोड़ने का प्यास करते रहे हैं आदर्णिय समापती जी पॉलिटिकल लिडर्शिप तो है ही लेकिन सरकार के सभी परिष्ट अधिकारी जिसका जिसका इन काम से सम्मन्द है वे लगातार वहां फिजिकल जाते हैं लगातार वहां संपर्ग मेरते हैं और समझ चाके समाधान के लिए हर प्रकार से प्रयासों को बल दिया जा रहा है आदर्ण ये सभापती जी इस समय मनिपूर में बाड का भी संकट चल रहा है और केंद्र सरकार राज सरकार से साथ मिल करके पूरा सहयोग कर रही है आज ही एंडिया आदर्ण की दो टीमें वहां पहुँची है हैने की प्राकुती मुसिबत में भी केंद्र और राज मिल करके मनिपूर की छिंटा कर रहे है आदर्ण ये सभापती जी हम सभी को राज नीती से उपर उड़ करके वहां की स्थिति को सामान बनाने में सहयोग करना चाहिए ये हम सबका कर्तब विहाए आदर्ण ये सभापती जी जो भी तत्व मनिपूर की आग में घी डालने की कोशिश कर रहे हैं मैं उन्चे आगाह करता हूँ कि ये हरकते बंद करे एक समय आएगा मनिपूर ही उनको रिजेक्ट करने वाला है ऐसे लोगों को अज़रे सभापती जी जो लोग मनिपूर के इतिहास को जानते हैं मनिपूर की घटना करब को जानते हैं उनको पता है कि वहाँ का सामाजिक संगर्ष का एक लंबा इतिहास रहा है उस संगर्ष की मानसित्ता की जड़े बहुत गहरी है इसको कोई नकार नहीं सकता है और Congress के लोग यह न भुले कि मनिपूर में इनी इस कार्मों से दस बार राष्टपती शासल लगाना पड़ा है इतने चोटे से राज में दस बार Presidencial डूर लगाना पड़ा है राष्टपती शासल लगाना पड़ा है कुछ तो मुसीबते होगी और यह हमारे कालगन में नहीं हुआ है लेकिन फिर भी राजरीती फायदा उठाने के लिए वहाँ पर चिस्तकार के हरकते हो रही है और आदर्णिया सभापती जी मैं सदन मैं देशवास्चों को बेपतारा चाहता हूँ 1993 में मनीपूर में ऐसे ही घटनाओं का करम चला था और इतना तिवर चला था इतना व्यापक चला था वो पांच सान लगातार चला था तो यह सारा इतिहास समझ करके हमें बहुत समझदारी के पूर्वक स्थीतियों को ठीक करने के लिए प्रयास करना है जो भी इसमें सहयोग देना चाहते हैं हरे का सहयोग भी हम लेना चाहते हैं लेकिन हम समझने स्थीति को बरकरार रखने में शांती लाने में भरपूर्वक प्यास कर रहे हैं आदरी सभापती जी इस मेरा सौभाग रहा है कि मैं प्रधान मंतरी प्रधान सेवक के रुक में हाँ आया उसके पहले लंबे अर्शे तक मुझे मुख मंतरी के रूप में सेवा करने का आउसर मिला था और इसके कारण मैं अनुभव से सिखा हूँ कि फेडरलिजम का महत्मे क्या होता है और उसी में से कॉपरिटिव फेडरलिजम और इसी में से कॉपरिटिव कॉपरिटिव फेडरलिजम इन विचारों को मैं बल देता आया हूँ और इसी लिए जब G20 समीट हुई तो हम दिल्ली में कर सकते थे हम दिल्ली में बहुत बड़ा तामजाम के साथ मोदी की भाबाई कर सकते थे हमने ऐसा नहीं किया हमने हर देश के हर राज्य के अंदर अलग-अलग कौने में G20 की महत्वपूर्ण कारेकम किये उस राज्य को जानदा जानदा पहस्वी प्रतिशना मिले इसके लिए प्यास किया रहे उस राज्य का ब्राणिंग हो बीश्व उस राज्य को जाने पहचाने उसके सामर्थों को जाने और उसकी विकास यात्रा के लिए खुद भी अपना रसी वजबाई इस दिशा में हमने काम किया है क्योंकि हम जानते हैं कि फैटरलिजम के और रूप होते है हादर ने सभापती की जब कोविड के खिराब हम लड़ाई ररते है जितनी बार मुख्यमंतियों के साथ संबाद हुआ है शाहिए हिंदुस्तान के आजहाजी के इतियास में इतने कम समय में इतनी बार में ही हुआ है हम ने हादर ने सभापती जी ये सदन एक प्रकार से राज्यों से जुड़ा हुआ सदन है और इसलिए राज्यों के विकास के कुछ फोकस है लिया उसकी चर्चा इस सदन में करना मैं उच्चित मानता हूँ और मैं कुछ आगरब ये साजा करना चाहता हूँ आज हम एक ऐसी स्थिति में है जहां हम अगली क्रांती का नेत्रुत्व कर रहे है इसलिए सेमी कंडक्टर्स और एलेक्ट्रोनिक मेनिफेक्टरिंग जैसे सेक्टर्स में हर राज्यों ने बड़ी प्राफिक तासे साथ अपनी नीथिया बनानी चाहिए योजनों लेकर के आगे आना चाहिए और मैं चाहता हूँ कि राज्यों के बीश दिकास की सपर्दा हो निवेश आकरसं कने वाली नीतियों में सपर्दा हो और वो भी गुड गवणनेंस के माद्यम से हो सपस्ट नीतियों के माद्यम से हो मैं पक्का मानता हूँ कि आज जब विश्व भारत के दरवाजे पर दस तक दे रहा है तब हर राज्यों के लिए उसर है और जब ये राज्यों से जुड़ा हुआ सदन है तो मैं आगरे करूंगा राज्यों से कि आप आगे आगे और विकास की आत्रा में आप भी उसका फाइदा उठाईए रोजगार सुजन में इस राज्यों के बीश परदा क्यों नहीं होनी चाहिए फ़रा ने राज्यों के उस नीति के कान उस राज्यों में नौजवानों को इतना रोजगार मिला तो दूसरा राज्य का है तुम्हारे नीति में मैंने प्लस बन कर दिया तो मुझे ये फाइदा मिला रोजगार के लिए राज्यों के बीश परदा क्यों नहीं होनी चाहिए बहुत समझता हो कि ये देश के नौजवानों के भाग्यों को बदलने में बहुत काम आएगा आज नौजवानों को बहुत दिक फाइदा होने वाला है और साथ साथ देश को भी फाइदा होने वाला है और नौजवानों की एक राज्य सरकार जब अग्रेशिवली नीतियों को लेकर के आती है तो उसका अग्रेश सभावती जी यूएन ने 2023 को येर अप मिलेट्स के रुपे गोशित किया था ये भारत की अपनी खुद की चांकरत है मिलेट्स हमारे छोटे किशानों की ताकरत है और जहां कम पानी है जहां सिचाई की सुविदाई नहीं वहां पर मिलेट्स जो की एक सुपर फूर्ड है मैं मानता हूं कि राज्जी इसके लिए आगे आए अपने अपने राज्जी के इस सुपर फूर्ड को मिलेट्स को ले करके वैश्विक बजार में जाने की होज़ना बढ़ा है उसके करण दुनिया के हर टेबल पर हिंदुस्तान का मिलेट होगा डाइनिंग टेबल पर और हिंदुस्तान के किसाद ये घर बें दुनिया से कमाने का अफसर प्रदा हो जाएगा भारत के किसान के लिए सबूर्डु के नए दौर कुल सकते हैं मैं राज्यों से आगर करूँगा कि आप आईए अदनिय सभावती जी दुनिया के लिए nutrition market इसका solution भी हमारे देश के मिलेट में है यह super food है और जहाँ पर nutrition की जिनता है जहाँ पर हमारा मिलेट बहुत बड़ा काम कर सकता है हमें दारोगे कि दुरस्थे भी वैश्विक मंच पर ले जाने के लिए हमारे राज्यों आगे आए अपने एक पहचान बनाए आदरे सभावती जी 21 फ्रक्षदी में ease of living यह सामाने मानवी का हक है और मैं चाहता हूँ राज्य सरकार अपने यहां के नीती नीयम व्यवस्ताएं उस प्रकार से विक्सित करें ताकि सामाने नागरी को ease of living का आउसर मिले और इस सरवन से राज्यों को अगरे वो संदेश जाता है तो देश के लिए उप्योग रोखोगा आदिनिय सर्भापती जी का ब्रस्टाचार की खिलाप जो हमारी लड़ाई है उसको हमें कई स्टलों पर नीचे ले जाना पड़ेगा और इसलिए चाहे पंचायत हो नगरपाली का हो महानगरपाली का हो तैसिल पंचायत हो जिला परिशद हो यह सारी कायों एक भी मिशन के साथ ब्रस्टाचार से मुक्ती का राज्य अगर बिड़ा उठाएंगे तो हम बहुत तेजी से देश के सामान ने मानवी को जो ब्रस्टाचार से जूजना पड़ता है उससे मुक्ती दिला सकते हैं समय की मांग है कि हमारे हाँ efficiency अब होती है चलती है का जमाना चला गया है 21 सदी में भारत को अगर भारत की सदी की रूप में अपने आपको प्रस्थावित करना है तो हमारे governance के model में हमारे delivery के model में हमारे निर्डे प्रक्रिया के model में efficiency बहुत अनिवार है मैं आशा करता हूँ कि service की speed बढ़ाने में निर्डे की speed बढ़ाने में efficiency की दिशा में काम होगा और जब इस प्रकार से काम होते हैं तो transparency भी आती है hips and birth भी नहीं रहते हैं और सामान ने मानवी के हकों की रक्षा भी होती है और ease of living इसका आहसास हर नागरी कर सकता है आदेने सभाबत देजी मेरा कर्णिशन है और मैं मानता हूँ क्या समय की मांग है हमारे देश के नागरी कों के जीवन से सरकार की दखल जितनी कम हो उस दिशा में हमने प्रयास करना चाहिए रोज मरा की जिन्दिगे में सरकार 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 हो अब हम उस दिशा में जा रहे हैं तब हाँ जिनको सरकार की जरुख है जिनके जीवन में सरकार की उप्योगी तावशक्ता है उनके जीवन में सरकार का अभाव नहीं होना चाहिए लेकिन जो अपने बलबुते पर जीवन को आगे बढ़ाना चाहते हैं सरकार का प्रभाव उनके रोकने का प्रयास न करें और इसलिए सरकार की दखल जितनी कम हो वैसी समाज और सरकार की व्यवस्ताओं को विक्सित करने के लिए मैं राज्यों से आगे करता हूं का आप आगे आएजिए हादर निये सभापती जी क्लामेट चेंज की कारा प्राकृति की आपनाओं की स्थिती बढ़ती जा रही है और वो किसी को एक कौने में करने वाला काम नहीं होता है सामाने मानवी को आरोगे की सेवा वो भी उतना ही महत्त देना होगा और मैं मानता हूं कि हमारे राज्यों में राजनितिक इच्छा सकते के साथ इन मुर्भूत कामों की दिशा में हमारे राज्य जुरूर जुडएंगे अधर निये सभापती जी ये दसक और ये सदी भारत की सदी है लेकिन भुदकाल हमें कहता है कि अवसर तो पहले भी आये थे लेकिन हम अपने ही कामों से अवसरों को खो चुके थे अब हमें अवसर खोने की गल्ती नहीं करनी है हमें अवसरों को ढूंदना है हमें अर्सों अफसरों को जकड़ना है और अफसरों के साहरे हमें अपाने समकल्पों को सिद्ध करना है कुछ दिशा में जाने का इससे बड़ा कोई समय नहीं हो सकता है जो समय आज भारत के पास है 140 करोज देश वास्चव के पास है गिश्व के सबसे युवा आजादी वारे देश के पास है जो देश हमारे साथ आजाज हुए है वो हमें चे आगे निकल चुके है बहुत तेजी से आगे निकल चुके है हम नहीं भाषिवाए हमें इस स्थिती को बदलना है और इस संकल्प को ले करके हमरे किजा जिन देशों ने अशी के दसे में रिफॉंस की है व आच बहुत तेजी से एक बित्सित देश के रुपए खड़े हो गए है हमें रिफॉंस को बुरा मानने के जरूद नहीं है रिफॉंस से कत्राने की जरूद नहीं है और रिफॉर्म करते हैं तो खुर्ट की सत्ता चली जाएगी ऐसे भैभीत रहने की जरूत नहीं है सत्ता को हथेया रहने की कोई आवश्यक्ता नहीं है जितनी भागीदारी बनेगी जितने इंद्रेडे की शक्ती सामान ने मानुई के हाथ जाएगी हम भी भले हम साइद लेट हुए हो दिएकि हम उस अकांचाओं को पूर्ण करने बे उस गती को प्राप्त कर सकते हैं और हम अपने संकल्पों की सिद्धी कर सकते हैं आदानी जवापते जी विट्सीद भारत का मिशन ये किसी ब्यक्ति का मिशन नहीं है 140 करोर देश वाच्यों का है किसी एक सरकार का मिशन नहीं है देश की सभी सरकारी काईयों का मिशन है और हम एक सुत्र में एक संकल्प के साथ मिल करके चलेंगे तो हम इन सपनों को साकार कर पाएंगे ऐसा माला पुक्का विश्वाथ है मैं विश्व मंच पर जाता हूँ विश्व के अनेग लोगों से मिलता रहता हूँ और मैं आज अनुखों कर रहा हूँ कि पूरा विश्व निवेश के लिए तयार है और भारत हम की पहली पसंद है हमारे राज्यों में निवेश आने बादे